Hello everyone, good morning to all of you. Independence Day आज happy Independence Day to all. ये जो अपडेट है ये है सीईटी को लेकर, और जब तक सीईटी नहीं हो जाता आपको डेली की नई अपडेट्स मिलती रहेंगी। सीईटी में सामाजिक आर्थिक मानदंड के नंबर ना जोड़े जाएं, सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के जो मार्क्स मिलते हैं वो ना जोड़े जाएं। HSSC परीक्षा में न्यूनतम 50% अंकों की सीमा में बदलाव होना चाहिए। देखिए, सीईटी की तारीख, सीईटी की तारीख घोषित कर दी गई है। ग्रुप सी पदों के लिए यह परीक्षा 5-6 नवंबर 2022 को होगी। अगर किसी केंद्र पर दोबारा कराने की नौबत आई तो 7 नवंबर को फिर से परीक्षा होगी। गलियारे में स्थिति की घोषणा की खूब चर्चा हो रही है। साथ में जो युवा ग्रुप सी की नौकरी पाने के लिए लाइन में लगे हैं उनकी संख्या है 11.36 लाख। प्रदेश सरकार ने नियम बनाया है कि सीईटी में जनरल उम्मीदवार को कम से कम 50% अंक पास होने के लिए ज़रूरी हैं। रिजर्व कैटेगरी के लिए 40% है और सामाजिक आर्थिक मानदंड के आपको 5 मार्क्स मिलेंगे। ये अंक इन 50 या 40 फीसदी से अलग होंगे। इन दोनों को जोड़कर सीईटी स्कोर बनाया जाएगा। सरकार ने यह नियम भी बना रखा है कि जब HSSC आयोग ग्रुप सी के पदों के लिए आवेदन करने के लिए कहेगा तो पदों की संख्या और कैटेगरी अनुसार सीईटी स्कोर के मुताबिक केवल मेरिट वाले उम्मीदवार ही आवेदन कर सकेंगे। स्कोर से नीचे वाले उम्मीदवार आवेदन से बाहर हो जाएंगे। इसी तरह जब HSSC पद अनुसार लिखित परीक्षा लेगा तो उसमें भी जनरल उम्मीदवार को कम से कम 50% और आरक्षित जो रिजर्व कैटेगरी के उम्मीदवार हैं उनको 40% लेके आना ज़रूरी है। सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के 2.5 फीसदी अंक अलग से मिलेंगे। इन दोनों को जोड़कर लिखित परीक्षा की मेरिट बनेगी। आयोग पदों की संख्या से 4 गुना उम्मीदवार को कैटेगरी अनुसार दस्तावेज डीवी के लिए बुलाएगा। अब बात यह है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने हालांकि जिन परिवारों में कोई भी व्यक्ति सरकारी नौकरी में नहीं था उन परिवारों में नौकरी देने के मकसद से सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के 10 अंक तय किए थे। अब सीईटी में इन्हें घटाकर 5% और HSSC परीक्षा में 2.5% यानी दस्तावेज तक पहुंचने वाले उम्मीदवार को 7.5% अंक कर दिए हैं। मगर इनका असर जूनियर सिस्टम इंजीनियर के परिणाम में देखने को मिल चुका है। कुछ कैंडिडेट्स ने 100% अंक लिखित परीक्षा में प्राप्त किए और सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के 10 अंक न मिलने से वो फाइनल सिलेक्शन से यहाँ पे बाहर हो गए। मामला हाईकोर्ट में जा चुका है और जिस तरह शिक्षकों के लिए एस्टेट परीक्षा प्रतियोगी परीक्षा होती है उसमें प्राप्त अंकों के आधार पर शिक्षक के पद के लिए आवेदन नहीं करना होता है, उसी तरह सीईटी परीक्षा भी होनी चाहिए। बिल्कुल सही बात है, ये नहीं कि 50% लेके आओ, आप एक क्राइटेरिया रखो कि भाई इतने वाले पे पास होना है और इतने वाले अगर क्वालिफाई करते हैं सीईटी को तो वो नेक्स्ट परीक्षा, नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल होंगे।
अब यहाँ पे देखिए एस्टेट की तरह सीईटी में न्यूनतम पास प्रतिशत अंक नहीं होने चाहिए, जो सीईटी पास हो उन सभी को आवेदन करने का अवसर मिलना चाहिए। तो यहाँ पर ये बोला है कि भाई सीईटी पास करो, एक क्राइटेरिया रखो कि इतने नंबर पे पास होगा और सभी पास उम्मीदवार क्या है, अगली परीक्षा के लिए आवेदन कर सकें। उसके बाद यहाँ पर ये बोला है कि कम से कम 50 या 40 फीसदी अंक प्राप्त करना ज़रूरा, ज़रूरी नहीं हो, बल्कि जितने पद हों उनके अनुसार कट ऑफ मेरिट के आधार पर कैटेगरी अनुसार उम्मीदवारों को डीवी के लिए बुलाया जाना चाहिए। कई बार पेपर इतना कठिन होता है कि पचास फीसदी या ज़्यादा अंक तो बेहद कम उम्मीदवार ही प्राप्त करते हैं, तो सभी को एक समान अवसर मिलना चाहिए। और सीईटी में सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के अंक जोड़कर समान अधिकार से दूसरे उम्मीदवार बाहर हो जाएंगे। हरियाणा में सीईटी के अनुसार भर्तियां पहली बार होंगी। अभी नवंबर में सीईटी बोल रहे हैं तो दो ढाई महीने में हाई कोर्ट में मामला अभी चल रहा है, तो हो सकता है कि आपको अच्छी अपडेट यहाँ से देखने को मिले, बाकी और कोई अपडेट नहीं है। सीईटी नवंबर में ही होगा, नवंबर में अभी सीएम ने बोला है, इसके बाद देखते हैं कि भाई ये इस टाइम पे हो भी सकता है या नहीं हो सकता, वो सब हमारी बात की बात है, क्योंकि तारीख आने के बाद जैसे जैसे तारीख नज़दीक आती है उस महीने में ये फिर से एक नई अपडेट देते हैं कि आपका सीईटी अब होगा। सो गाइज़ ये अपडेट थी सीईटी को लेकर, आपको अपडेट कैसी लगी? बिल्कुल सही बात है कि एक क्राइटेरिया रखना चाहिए कि इतने पर पास उम्मीदवार सभी उम्मीदवार अगली परीक्षा के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो बहुत ही बहुत कम स्ट्रेंथ ही आगे तक जा पाएगी और मतलब नब्बे परसेंट तो कैंडिडेट ऐसे हैं कि भाई जो क्या कहते हैं ये हो जाएगा कि वो भर ही नहीं पाएंगे आगे वाली परीक्षा के लिए कोई form. So happy Independence Day to all again and thank you so much video देखने के लिए। और प्लीज़ आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट पाने के लिए रिक्रूटमेंट के regarding. So thank you so much, thank you for watching.